हेलो दोस्तों, आपका हमारे चैनल पर स्वागत है। यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो नीचे रेड कलर का सब्सक्राइब बटन है, उसे दबा लें और बेल आइकन को भी दबा दें ताकि हम अगली बार कोई भी वीडियो अपलोड करें तो उसकी जानकारी आप तक पहुंचती रहे। और इस वीडियो को लाइक करके आप हमारा मनोबल बढ़ा सकते हैं। इस वीडियो को आप अपने फेसबुक और व्हाट्सएप ग्रुप में ज़रूर शेयर करें ताकि इससे और अन्य लोग भी लाभ उठा सकें।
फलों पर लगे इन स्टिकर्स का मतलब क्या होता है? खरीदते समय ना करें इग्नोर। आज जब फलों की खरीदारी करते हैं तो आपको कई फलों पर स्टिकर लगे हुए दिखाई देते हैं, जिसे शायद आप बेमतलब ही समझते होंगे, पर आप नहीं जानते कि ये छोटे स्टिकर फलों के बारे में काफ़ी कुछ कहते हैं। तो आइए आपको बताते हैं इस इन स्टिकरों का मतलब क्या होता है। इन स्टिकर्स के ज़रिए हमें ये पता चलता है कि कौन से फल हमें लेने हैं और कौन से नहीं। स्टिकर्स का मतलब क्या होता है? इन स्टिकर्स पर एक कोड दिया होता है जिसे पी एल यू यानी प्राइस लुक अप कहा जाता है। ये अलग-अलग प्रकार के होते हैं जिनका इनका मतलब भी अलग-अलग होता है। अगर इन स्टिकर्स पर लगे कोड को हमें पहचान लें तो फलों के बारे में कई तरह की जानकारियाँ ले सकते हैं। इससे हमें ये पता चलता है कि कौन से फल हमें लेने हैं और कौन से नहीं। अगर किसी फल या सब्जी पर लगी स्टिकर्स पर पाँच डिजिट का कोड है और यह नौ नंबर से शुरू हुआ है तो इसका मतलब है कि इसे जैविक रूप से उगाया गया है, लेकिन इसे जेनेटिकली रूप से मॉडिफाई नहीं किया जा सकता। अगर किसी फल पर, सब्जी पर पाँच डिजिट का कोड है और ये आठ नंबर से शुरू होता है तो इसका मतलब है कि इसे जैविक रूप से उगाया गया है, इसे जेनेटिकली रूप में मॉडिफाई किया जा सकता है। जिन फलों या सब्जियों पर लगे स्टिकर्स में चार डिजिट का कोड होता है, वह ये दर्शाता है कि इन फलों को उगाते समय ट्रेडिशनल कीटनाशकों या केमिकल्स का यूज किया गया है। दोस्तों, ये वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट कर कर ज़रूर बताएं और इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दें। यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे ज़रूर कर दें।